दोस्तों, अगर आपके पास में Aadhar Card है तो आपको पाँच मिनट का समय निकाल के इस video को पूरा ज़रूर देख लेना है। आपके लिए बहुत एक ज़रूरी अपडेट है। अगर आप नहीं देखते हैं तो हो सकता है कहीं ना कहीं आपको परेशानी हो सकती है, तो इसलिए video को पूरा ज़रूर देखिएगा। आधार की तरफ से एक नया अपडेट आया हुआ है। अपडेट हालांकि नया नहीं है, पुराना है, बट उसकी last date जो है वो बहुत करीब आ गई है। और अगर last date से पहले आप ये काम नहीं कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं आप बहुत बड़ी परेशानी में पड़ने वाले हैं। हो सकता है कि आपका Aadhar Card ही इनएक्टिव हो जाए या फिर आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, आपके पैसे भी काफ़ी ज़्यादा खर्चा हो सकते हैं। तो इसलिए video को पूरा देखिएगा। मैं पूरी जानकारी देने वाला हूं कि आखिर आधार का क्या अपडेट है और किस प्रकार से आप इस परेशानी से बच सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त RAMRAJ, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करके जरूर रखिएगा और video को अभी से लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि जानकारी आपके बहुत काम आने वाली है। और साथ में अपने दोस्तों में शेयर भी जरूर करिएगा ताकि सबको ये जानकारी मिल पाए। तो देखिए, आपको पता होगा कुछ महीने पहले पैन कार्ड इनएक्टिव हो गए हैं जिनका कि आधार से लिंक नहीं था। काफ़ी समय से सरकार बार-बार नोटिस दे रही थी, बार-बार अपडेट दे रही थी कि आप अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक कर लें, वरना आपका पैन कार्ड बेकार हो जाएगा, इनएक्टिव हो जाएगा। सबसे पहले बिल्कुल फ्री दिया जा रहा था, उसके बाद फिर पाँच सौ रुपये किया गया था, उसके बाद फिर एक हज़ार रुपये किया गया था, कई बार डेट बढ़ाई गई थी और उसके बाद फिर बिल्कुल ही इनएक्टिव कर दिया गया, यानी कि आपका पैन कार्ड ही बेकार हो गया है। अगर आपका आधार से लिंक नहीं होगा तो वो ऑनलाइन कहीं भी वेरीफाई करेंगे तो वो इनएक्टिव दिखाएगा, वो किसी काम का नहीं है। और सेम सिचुएशन जो है आधार के साथ भी होने वाली है बहुत जल्दी। पिछले कई महीनों से आधार की तरफ से ये नोटिफाई किया जा रहा है कि आप अपने Aadhar Card me document update कर लें, यानी कि अपना आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ। और जो लोग अपडेट नहीं करेंगे तो हो सकता है कि उनका Aadhar Card इनएक्टिव हो जाएगा। हालांकि ऐसा सबके साथ नहीं होगा, वहाँ पर भी कुछ कंडीशंस हैं। कई लोगों को मैसेज भेजा जा रहा है, यानी कि जिनको उनका आईडी और एड्रेस प्रूफ अपडेट करने की ज़रूरत है उनको आधार की तरफ से मैसेज भेजा जा रहा है। और अगर किसी कारण से मैसेज रिसीव नहीं हो रहा है तो आप जब पोर्टल पर लॉगिन करते हैं वहाँ पर भी आपको एक पॉपअप में दिखाया जाता है और आपको लिखा हुआ मिल जाएगा कि आपको डॉक्यूमेंट अपडेट करने की आवश्यकता है और आप जल्दी से जल्दी कर लें। अगर ऐसा कोई भी स्टेटस आपको शो होता है तो आपको जल्दी से जल्दी डॉक्यूमेंट अपडेट कर लेना है, वरना आपको पैन कार्ड के जैसे ही परेशानी होने वाली है। और आपको बता दें कि डॉक्यूमेंट अपडेट करने की जो last date है वो चौदह मार्च है। जी हाँ, मार्च चल रहा है, आज आठ नौ तारीख हो ही गई है और बहुत कम समय रह गया है, मुश्किल से एक हफ्ते से भी कम का समय रह गया है। और अगर आप जल्दी से जल्दी डॉक्यूमेंट अपडेट नहीं करते हैं तो हो सकता है कि यदि डेट बढ़ जाती है तो ठीक है, और अगर डेट नहीं बढ़ेगी, क्योंकि कई बार बढ़ाई गई है तो इसलिए उम्मीद कम ही है कि डेट बढ़ेगी। और अगर डेट नहीं बढ़ाई जाती है तो हो सकता है कि अभी जो फ्री हो रहा है उसका अच्छा पैसा यानी ज़्यादा पैसा आपसे लिया जा सकता है।
हालांकि ये अपडेट जब शुरू हुआ था उस समय मात्र बीस रुपये में अपडेट हो रहा था, उसके बाद फिर फ्री कर दिया गया था और अभी फ्री के बाद में अगर पैसे लेना शुरू करेंगे तो हो सकता है कि कम से कम पचास रुपये तो रहेगा ही, हो सकता है सौ रुपये भी कर दे, ये सरकार की मर्जी है। अभी फाइनल नहीं कह सकते हैं कितना लगेगा, बट अभी आपके पास में समय है तो इसलिए आप जल्दी से जल्दी बिल्कुल फ्री में अपना document update कर सकते हैं, आपको एक रुपये भी नहीं लगेगा अगर आप अपने mobile se करते हैं तो। अगर आप आधार सेंटर पर जाते हैं या फिर कहीं सीएससी सेंटर पर जाते हैं तो वहाँ पर आपसे हो सकता है कि बीस रुपये पचास रुपये का चार्ज लिया जा सकता है, क्योंकि वो लोग फ्री में नहीं करेंगे, कुछ ना कुछ पैसे लेंगे, तो इसलिए वहाँ पर भी आप कर सकते हैं। और अगर आप अपने घर से करने में सक्षम हैं, आपको थोड़ी बहुत जानकारी है, तो आप बहुत आसानी से अपने mobile se भी ये प्रोसेस कर सकते हैं। और document update करना कैसे है उसका मैंने Live Process दिखाया हुआ है एक video में, उस video का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से फ्री में अपने आधार में अपना document update कर सकते हैं। उसका प्रोसेस बहुत ईजी है, बस आपको अपना कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करना है, वहाँ पर माई आधार सर्च करेंगे तो आधार की ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुँच जाएंगे, my Aadhaar dot G O V dot in. उसके बाद में वहाँ पर लॉगिन करने का ऑप्शन मिलेगा तो आपको लॉगिन कर लेना है और जैसे ही लॉगिन करेंगे तो वहाँ पर आपको स्टेटस शो हो जाएगा। सबसे ऊपर में ही आपको रेड कलर में लिखा हुआ मिल जाएगा अगर आपको document update करवाने की आवश्यकता होगी तो। अगर अपडेट करवाने की आवश्यकता नहीं है तो फिर आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको कुछ नहीं करना है। तो इसलिए एक बार आधार के पोर्टल पर जाके आपको लॉगिन करना है अपने आधार और ओटीपी से, और अगर वहाँ पर ऑप्शन आ रहा है, यानी कि वहाँ पर अगर नोटिफाई किया जा रहा है, रेड कलर में अगर आपको नोटिस दिया जा रहा है कि आपको document update करने की आवश्यकता है, तो आप जल्दी से जल्दी चौदह मार्च से पहले कर लें। और अगर वहाँ पर कोई भी स्टेटस शो नहीं हो रहा है तो फिर आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और Aadhar Card का पोर्टल का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ में अपडेट कैसे करेंगे उस video का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। जानकारी पसंद आई हो तो video को लाइक ज़रूर करिएगा और अधिक से अधिक शेयर भी करिएगा, क्योंकि समय कम रह गया है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जानकारी मिल पाए ताकि सभी लोग समय से अपने आधार में document update करवा पाएँ। चलिए मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।